हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम रवि है। Gyaan Hindi Tips में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम bitcoin से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स और न्यूज़ के बारे में जानेंगे, जिनसे हमें ये अंदाज़ा मिलेगा कि bitcoin का प्राइस यहाँ से ऊपर की तरफ जाएगा या और भी डाउन जा सकता है। सारी डिटेल अभी इसी वीडियो में आगे चल के स्टेप बाय स्टेप हम देखेंगे। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप उस पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहां से आपको इस तरह की इंफॉर्मेशन इंस्टेंटली रिसीव हो सके। तो चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं। आज का ये वीडियो हम एजुकेशन पर्पज से बना रहे हैं। अगर आप कभी भी कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो खुद से रिसर्च कर लीजिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर कांटेक्ट कर लीजिए। हाल ही में एक न्यूज़ निकल के आई है जो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो रही है, बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही है। इस न्यूज़ के चलते bitcoin के प्राइस में थोड़ी सी गिरावट भी देखने को मिली है। तो आइए देख लेते हैं वो कौन सी न्यूज़ है। आप देख सकते हैं मैंने the Economic Times website open कर लिया है। यहाँ पर एक न्यूज़ है। इस न्यूज़ में बताया जा रहा है कि bitcoin का प्राइस ऑलमोस्ट ज़ीरो के बराबर है। आप देख सकते हैं इनका नाम है नसीम तलीब। तो इनका मानना है कि bitcoin का प्राइस ऑलमोस्ट ज़ीरो के बराबर है। इस आर्टिकल में इन्होंने बताया है कि bitcoin में शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म दोनों ही एंगल से बिल्कुल ज़ीरो के बराबर वैल्यू ये मानते हैं। इनका मानना है कि cryptocurrency को कोई भी एक इंडिविजुअल पर्सन उसे गिरा भी सकता है और बढ़ा भी सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर एलन मस्क की बात करें तो एलन मस्क अगर किसी भी cryptocurrency से रिलेटेड कोई भी ट्वीट अपने ट्विटर हैंडल पे पोस्ट कर देते हैं तो उस cryptocurrency का वैल्यू अचानक से आसमान छूने लगता है और जिस भी cryptocurrency के बारे में वो नेगेटिव इंफॉर्मेशन पास कर देते हैं तो उस cryptocurrency का वैल्यू धूल चाटने लगता है। ठीक उसी तरह से इन्होंने चाइना का भी एग्जाम्पल दिया है कि चाइना अगर अपने देश में bitcoin की माइनिंग को बैन कर देता है, पूरी की पूरी cryptocurrency मार्केट एकदम से क्रैश होने लगती है और पूरी तरह से वैल्यू गिर जाता है। इस आर्टिकल में इन्होंने ये भी बताया है कि bitcoin ने अपने ऑल टाइम हाई ऑलमोस्ट 64,000 के आसपास का हाई मारा, लेकिन इसके बाद जितनी भी नेगेटिव न्यूज आई है bitcoin और cryptocurrency से रिलेटेड, उसके बाद 50% से ज्यादा का वैल्यू इसका टूट चुका है। इस वजह से ये cryptocurrency मार्केट और bitcoin को पूरी तरह से जीरो वैल्यू के बराबर समझते हैं। तो आइए देख लेते हैं कि bitcoin का हिस्ट्री क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक शीट आपके सामने ओपन कर लिया है। यहाँ पर bitcoin का ग्राफ आपको दो पार्ट में नजर आ रहा होगा। पहले पार्ट में 2013 से 2014 का ग्राफ है, दूसरे पार्ट में 2016 से 2021 का ग्राफ है।
अब यहाँ पर इस शीट के जरिए मैं आपको एक चीज और दिखाना चाहूंगा कि bitcoin जब भी अपना ऑल टाइम हाई मारता है तो कोई ना कोई मार्केट में नेगेटिव न्यूज आती है और उसके बाद bitcoin का वैल्यू पूरी तरह से नीचे गिरने लगता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 2013-14 के ग्राफ में इस लेवल पे जब bitcoin का ग्राफ आया था तो यहाँ पर चाइना ने bitcoin को बैन करने से रिलेटेड कई सारी इंफॉर्मेशन मीडिया में पास किया था, जिस वजह से bitcoin का वैल्यू यहाँ गिर गया था। इस वक्त bitcoin का वैल्यू करीब करीब 1100 डॉलर चल रहा था, लेकिन वहीं पर 2017 एंड और 18 जनवरी की बात करें तो यहाँ पर bitcoin का वैल्यू करीब करीब 20,000 डॉलर से ऊपर हो चुका था और उस वक्त चाइना ने दोबारा से एक बार फिर से bitcoin को बैन करने का न्यूज मार्केट में स्प्रेड किया, जिस वजह से आप देख सकते हैं bitcoin का प्राइस काफी नीचे आ चुका था। और उसके बाद जैसे ही इसने वापस से पिकअप लिया, दोबारा से इसके प्राइस में पंप आया, उस वक्त इसका प्राइस यहाँ करीब करीब तेरह हजार डॉलर के आसपास चल रहा था। तो यहाँ पर दोबारा से चाइना ने 2019 में bitcoin को बैन करने से रिलेटेड कई सारे न्यूज मीडिया में रिलीज किया, जिस वजह से दोबारा bitcoin का प्राइस गिरा और इस बार bitcoin का प्राइस तीन हजार डॉलर पे जाके रुका। और उसके बाद आप देख सकते हैं 2020 के बाद 2021 तक bitcoin कंटिन्यूअसली अपसाइड डायरेक्शन में मूव किया और इसने ऑल टाइम हाई मारा 64,000 डॉलर का। लेकिन जैसे ही 64,000 डॉलर का इसने ऑल टाइम हाई मारा, दोबारा से चाइना ने कई सारे नेगेटिव न्यूज मीडिया में रिलीज करना शुरू कर दिया। bitcoin की माइनिंग को बैन करने से रिलेटेड, bitcoin के ट्रांजैक्शंस को बैन किया गया चाइना में, जिस वजह से bitcoin का प्राइस यहां पर काफी तेजी से नीचे आता हुआ दिखा और पूरा का पूरा cryptocurrency मार्केट यहां पर क्रैश हो गया। इन सभी चीजों को देख के हमें एक चीज का अंदाज लग जाता है कि bitcoin जब भी अपने ऑल टाइम हाई पे जाता है तो जितने भी बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस है, जितने भी बड़े-बड़े लोग हैं जिनका बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है cryptocurrency मार्केट में, वो चाहते हैं कि cryptocurrency मार्केट पूरी तरह से गिर जाए ताकि वो बॉटम लेवल पे इसे बाय कर सके और ये ऑल टाइम हाई जब भी मारेगा तो वहां पर ये इसे सेल आउट करके, ऐसी सिचुएशन में मैं बिल्कुल भी अपनी पोजीशन को क्लियर करना नहीं चाहूंगा, मैं अपनी पोजीशन को होल्ड करना चाहूंगा और जितने भी डिप यहां पर नजर आएंगे हर एक डिप में मैं कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा बाय करना पसंद करूंगा, अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना पसंद करूंगा। तो इस तरह की न्यूज से घबराने की जरूरत नहीं है, पैनिक होने की जरूरत नहीं होती है। इस तरह की न्यूज आते जाते रहती है, इन्हें उतना ध्यान नहीं देना चाहिए। लॉस में आके अपने कॉइन्स को कभी भी सेल मत कीजिएगा। bitcoin का प्राइस दोबारा से ऊपर की तरफ जाता हुआ हमें नजर आएगा और डेफिनेटली हमें यहाँ पर बहुत ही अच्छा प्रॉफिट भी देखने को मिलेगा। I hope आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी बेनिफिशियल रहा होगा। इस तरह की और भी कई सारी वीडियोस आने वाले समय में बनाने वाला हूं। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। आज का ये वीडियो यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।